नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से आपके अपने YouTube channel government employee news में। सरकारी कर्मचारियों के मकान किराए भत्ते यानी कि HRA को लेकर जारी हुआ एक महत्वपूर्ण आदेश सभी सरकारी कर्मचारियों के लिए जानना है बेहद जरूरी। दोस्तों 12 अप्रैल 2024 को मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के द्वारा रेलवे कर्मचारियों को मिलने वाले मकान किराए भत्ते के बारे में ये आदेश सभी संबंधित अधिकारियों को जारी किया गया है। हालांकि ये आदेश सभी रेलवे कर्मचारियों के लिए जारी किया गया है, लेकिन बाकी केंद्रीय कर्मचारियों के लिए भी ये आदेश महत्वपूर्ण है क्योंकि इसमें HRA से जुड़े हुए नियमों के बारे में जानकारी दी गई है। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें आपके दोस्तों के साथ। तो आइए शुरू कर लेते हैं ये वीडियो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्जेक्ट इसका कि entitlement of HRA in case of shared accommodation, यानी कि जो सरकारी आवास है उसे दो कर्मचारियों के द्वारा यदि शेयर किया जाता है, दो कर्मचारी एक ही सरकारी आवास में रहते हैं, तो किस तरीके से मकान किराए भत्ते का भुगतान किया जाएगा इसके बारे में। मौजूदा नियमों के अनुसार यह है कि यदि कोई सरकारी कर्मचारी किसी दूसरे कर्मचारी के साथ में सरकारी आवास शेयर करता है तो दोनों को ही HRA नहीं दिया जाएगा, ऐसा केंद्र सरकार का नियम है। लेकिन रेलवे में ये देखने को मिला था विजिलेंस केस में कि जिन मामलों में सरकारी कर्मचारी के द्वारा गवर्नमेंट accommodation को शेयर किया गया था, वहां पर भी एक सरकारी कर्मचारी को मकान किराए भत्ते का भुगतान किया गया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो पैरा नंबर वन है कि recently in a vigilance case one of the allegation was regarding allotment of railway quarters on sharing basis and allowing one staff to draw HRA. It was observed that it is a violation of para 1706 and para 1712 of IREC volume 2। तो ऐसे मामले सामने आए थे जहां पर एक कर्मचारी को HRA दिया जा रहा था और दोनों एक ही सरकारी आवास में रह रहे थे, जो कि नियमों के खिलाफ था। तो इसी को लेकर अब ये जानकारी यहाँ पर दी गई है कि जो आईआरईसी का पैरा 1706 है उसके अनुसार बताया गया कि कुछ ऐसी कंडीशंस है, पांच ऐसी कंडीशंस हैं जहां पर एक सरकारी कर्मचारी को मकान किराए भत्ते का भुगतान नहीं किया जाएगा। जैसे कि वो अपने आवास के लिए किसी भी प्रकार का एक्सपेंडिचर नहीं कर रहा है उस मामले में। दूसरा यहाँ पर है कि वो किसी दूसरे सरकारी कर्मचारी को अलॉट किए गए आवास में रहता है तो उसे मकान किराए भत्ते का भुगतान नहीं किया जाएगा। यदि वो खुद ऐसे क्वार्टर्स में रहता है जहाँ जहाँ पर कि सरकार ने उसे क्वार्टर दिया है तो उसको भी HRA का भुगतान नहीं किया जाएगा। और यदि वो ऐसे आवास में रहता है जहाँ पर जो क्वार्टर्स है उसके पेरेंट्स को, माता-पिता को, भाई बहन को या उसकी वाइफ को या बेटी को अलॉट किया हुआ और उसमें यदि सरकारी कर्मचारी रहता है तो उसको भी मकान किराए भत्ते का भुगतान नहीं किया जाएगा।
और यदि कुछ ऐसे मामले हैं जहाँ पर कि हस्बैंड या वाइफ दोनों का पोस्टिंग सेम स्टेशन पर है और उन दोनों में से किसी एक को मकान आवास है, जो सरकारी आवास है वो अलॉट किया हुआ है, तो उन मामलों में भी मकान किराए भत्ते का भुगतान उस कर्मचारी को नहीं किया जाएगा। लेकिन जैसे कि आपको ऊपर बताया गया, ऐसे मामले सामने आए हैं जहां पर दोनों सरकारी कर्मचारी एक ही आवास में रह रहे हैं, शेयरिंग कर रहे हैं, तब भी उनको HRA का भुगतान किया जा रहा है एक सरकारी कर्मचारी को। तो अब ये आदेश जारी कर दिया गया है साफ तरीके से, और यहाँ पर अब ये कहा गया है कि यदि कोई सरकारी कर्मचारी रहने के लिए किसी प्रकार का खर्चा नहीं करता है तो उसे किसी प्रकार के मकान किराए भत्ते का भुगतान नहीं किया जाएगा। यदि वो उस मामले को भी, यदि उसको सरकार के द्वारा अकोमोडेशन प्रोवाइड किया गया है तब भी उसे HRA का भुगतान नहीं किया जाएगा। तो दो नई लाइनें यहाँ पर ऐड की गई हैं कि HRA is not admissible to an official if he does not incur any expenditure on rent for his accommodation, he occupies accommodation provided by the government. तो ये दो नई कंडीशन है अब यहाँ पर डाल दी गई हैं। तो ये HRA को लेकर एक जारी किया गया महत्वपूर्ण आदेश और कुछ ताज़ा जानकारी जिसमें कि एक सरकारी कर्मचारी को HRA का भुगतान नहीं किया जाएगा इसके बारे में। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें दोस्तों के साथ, चैनल सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।